Hello everyone, welcome back to Indian home and recipes with Neena. मैं हूं नीना और आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूं कस्टर्ड एप्पल जूस बनाने का आसान तरीका। इसे हम बड़ी ही आसानी से घर पर इसके जूस को बना करके इसके फ़ायदों को ले सकते हैं। कस्टर्ड एप्पल जिसे हम शरीफा भी बोलते हैं, सीताफल भी बोलते हैं, इसकी तासीर ठंडी होती है, तो अगर हम इसे गर्मियों में लेते हैं जूस को तो हमारा शरीर का जो तापमान है वो नियमित रहता है। और कईयों के हाथों में बहुत जलन होती है या फिर शरीर में गर्मी रहती है, तो वो अगर इस जूस को लेते हैं तो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कस्टर्ड एप्पल से हम जूस या मिल्क शेक भी बना सकते हैं, पर आज मैं यहाँ पर जूस ही बनाने वाली हूँ। तो जूस बनाने के लिए ये देखिए मैंने ले लिया है कस्टर्ड एप्पल। कस्टर्ड एप्पल जो है ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन इसके अंदर इतने सारे बीज होते हैं कि जब हम इन्हें खाना शुरू करते हैं ना तो काफ़ी टाइम लग जाता है, तो हम मिनटों में इसका जूस बना करके पी सकते हैं। तो यहाँ पर जो कस्टर्ड एप्पल है इसे मैंने दो से तीन बार पानी से धो लिया है और धोने के बाद अब इसके जो ऊपर से ये ब्लॉक बने हुए हैं ना, इन्हें मैं एक एक करके निकाल दूँगी। आप इसे दो तरीके से काट सकते हैं, बीच में से डायरेक्टली आप इसे हाफ काट देंगे और उसके बाद स्पून से भी उसे निकाल सकते हैं, या फिर इस तरीके से भी हम इसे निकाल सकते हैं। शरीफे का सारा छिलका निकाल के अलग कर लिया है और अब इसको मैं अलग-अलग कर देती हूँ ताकि अच्छे से आसानी से ये ब्लेंड हो सके। और यहाँ मैंने जो ब्लेंडिंग जार लिया है इसमें मैं इसे डाल रही हूँ। और अगर आपको मिल्क शेक बनाना हो तो इस टाइम पर आप इसमें मिल्क मिला सकते हैं तो मिल्क शेक बन जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पर जूस बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने पानी ले लिया है लगभग आधा गिलास, क्योंकि इसमें ना फाइबर बहुत ज़्यादा होता है तो पानी आधा गिलास की या एक गिलास के आसपास आपको लगेगा ही। और अब इसे मैं ब्लेंड करने वाली हूँ। अब मैं आपको ब्लेंड करने का तरीका बताती हूँ, ब्लेंड कैसे करना है इसको। आ, सबसे पहले आ, जो आपको लो बटन पे ही इसे चलाना है, और दूसरा है जब भी आप इसे चलाएंगे तो सिर्फ एक सेकंड के लिए उसे घुमाना है, एक सेकंड के लिए एक बार, ये दो बार घुमाया है। वैसे तो एक ही या दो बारी में ही निकल जाते हैं, सीड्स अलग हो जाते हैं, लेकिन आप इसे कम से कम तीन से चार बार घुमाएं। तो मैंने तीन से चार बार कम से कम एक एक सेकंड के लिए ही घुमाया है, ज़्यादा नहीं घुमाना है, बस एक एक सेकंड तक घुमाते हैं और उसके बाद फिर इसे बंद कर देना है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने बीज अलग हुए हैं। तो ये देखिए, अभी मैं इसे छान के दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे सीड्स बड़ी ही आसानी से अलग हो जाते हैं और जो हमें फ्रूट खाने में इतना टाइम लगता है ना, तो जूस को हम बहुत ही जल्दी से बना करके कंज्यूम कर सकते हैं। ये देखिए सारे बीज अलग हो चुके हैं, है ना कितना आसान। बस ध्यान रखना है, जैसे मैंने आपको बताया ना कि ब्लेंड करते टाइम आपको बस आ, एक सेकंड के लिए ब्लेंड करना है, उसके बाद स्टॉप करना है और कम से कम तीन से चार बार ही ऐसे ब्लेंड करना है और सारे सीड्स अपने आप ही अलग हो जाते हैं।
ये देखिए, अब इनको मैं सीड्स को है ना अलग से निकाल लेती हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो फाइबर है ना काफ़ी सारा दिख रहा है, तो मैं उस फाइबर को फिर से ब्लेंड करूँगी। तो मैं सारे बीज अलग कर लेती हूँ। ये देखिए, बीज को मैंने अलग कर लिया है। अगर हम एक ही बारी में सारा अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं ना तो फिर बीज हो सकता है कि साथ ही में ब्लेंड हो जाते, तो इसीलिए मैंने सारा एक साथ ब्लेंड नहीं किया है। तो ये जो हल्का फुल्का रह चुका है ना, ये देखिए ये कितना सारा फाइबर रह गया है, इसे मैं फिर से ब्लेंड करने वाली हूँ। तो सेम ही ब्लेंडिंग जार में मैं इसे डाल रही हूँ और इसमें मैं कम से कम आधा कप पानी और मिलाते हुए फिर साथ में ब्लेंड कर लूँगी। और जो अभी निकला है वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना गाढ़ा जूस निकल के आया है। और ये मेरा जो शरीफ़ा था ना, ये नेचुरली काफ़ी मीठा था, तो इसमें मैं बिल्कुल भी एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट नहीं मिलाऊंगी, क्योंकि इसका जो अपना ही टेस्ट है ना इतना टेस्टी है कि इसमें एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट मिला करके मैं इसके टेस्ट को बिगाड़ना नहीं चाहती हूँ। और जो दूसरा बचा हुआ था उसमें भी मैंने आधा कप पानी मिला करके ब्लेंड किया हुआ है और ये देखिए कितने अच्छे से निकल गया है। अब मैं इसका जितना भी एक्स्ट्रा है ना फाइबर वगैरह हल्का फुल्का रह गया हो तो उसे मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए, तो एक शरीफे से हमारा ये जूस निकल के आ गया है। ये जूस काफ़ी गाढ़ा है, आप चाहें तो इसमें हल्का पानी मिला करके और पतला भी कर सकते हैं और इसमें नेचुरल मिठास ही काफ़ी है। लेकिन अगर आपको मिठास कम लगे तो आप इसमें शहद भी मिला सकते हैं आधा चम्मच के आसपास। और बस देखिए जी कितना आसानी से जूस निकल गया है ना। और ये जूस काफ़ी हेल्दी और टेस्टी होता है, इसकी तासीर ठंडी होती है, तो आप इसे गर्मियों में पी करके अपने शरीर की गर्मी को कम कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। जो न्यू है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो मिलते हैं ऐसी और वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।